ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीगौरङ्गा नित्यानन्द श्री अद्वैतचन्द्र गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृन्दा वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। तो कल 117 नंबर श्लोक में श्रीपाद ने साधक दशा में श्री राधा रानी की आराधना के लिए अत्यंत व्याकुल भाव से कुछ एक संबोधनों के द्वारा श्री राधा रानी का आह्वान किया था और उनकी आराधना के लिए प्रार्थना की थी कि मैं उनकी आराधना कर पाऊं, मैं उनकी सेवा कर पाऊं। शील गोस्वामी पादों की ये जो बाबा बताते जो आरती भरी और उत्कंठापूर्ण जो वाणी है, इस वाणी का श्रवण कीर्तन करने से और उनकी प्रेम आरती का जो ताप है वो जब हमें मिलता है इनकी वाणी से, तो इस संसारी जीव का जो कठोर कर्कश हृदय जो है वो भी विगलित हो जाता है। जैसे हम लोग केवल संसार और संसार की बातें ही करते हैं या हम तत्व की चर्चा करते हैं, ये सब करते हैं, तो हृदय थोड़ा कठोर हो जाता है। पर इनकी जब ऐसी वाणी सुनते हैं कि किस व्याकुलता से और कैसी आरती भरी, आर्त भरी, मतलब एक रोते हुए किस प्रकार ये किस उत्कंठा से प्रार्थना करते हैं, जब ये सुनते हैं, ऐसी रस चर्चा सुनते हैं और रस के लिए इनकी तड़पन हम लोग इनके हृदय में देखते हैं, तो हम जैसे संसारिक जीवों का जो कठोर हृदय हो चुका है वो भी विगलित हो जाता है और सच में समझ में आता है कि प्रेम क्या है और उसे पाने के लिए कितनी उत्कंठा इनके भीतर है। ऐसी उत्कंठा हमें भी अपने भीतर लानी होगी, पर आर्टिफिशियल तो नहीं लेके आ सकते। तो जब इनकी वाणी सुनते हैं और वो आनंद सुनते हैं कि किस प्रकार ये उस आनंद में लोटपोट हो रहे हैं, तो फिर हमारे अंदर भी वो उत्कंठा जागृत होती है। श्रीपाद साक्षात सेवा प्राप्ति के लिए आर्त स्वर से राधा रानी को पुकार रहे थे। उनकी कृपा से श्रीपाद के सिद्ध स्वरूप में एक मधुर लीला, आज जो हम श्लोक पढ़ेंगे उसमें एक मधुर लीला की स्फूर्ति हुई और इसी जो उनके लीला का स्फुरण होता है उनके हृदय में, उस लीला के स्फुरण से ही हमारे हृदय में जो मैं बता रहा हूँ आनंद की एक लहर आती है और फिर उस आनंद में जाने का हमारा भी मन होता है। फिर उत्कंठा हमारे भीतर भी जागृत होती है कि किस प्रकार वहाँ कैसे लीलाएं हो रही हैं और श्रीपाद कैसे उसमें सम्मिलित हो रहे हैं अपने स्वरूप में।
radha पाद सरोज भक्तिम अचलम उदीक्ष्य निष्कैतवाम प्रीतः स्वम भजतो अपि निर्भर महाप्रेमणा अधिकम सर्वशः अलिंगति अथा चुंबति स्ववदना तांबुलम अस्य अर्पयेत कंठे स्वाम वन मालिकाम अपि मम न्यस्येत कदा मोहना। मम न्यस्येत कदा मोहना। हे मोहन, ऐसा कब होगा? ऐसा आप कब करोगे? कैसा? मोहन श्री कृष्ण radha चरण कमलों में मेरी अकपट एवं अविचल भक्ति देखकर। श्रीपाद यहाँ पे कृष्ण से प्रार्थना कर रहे हैं कि radha चरण सरोज में मेरी जो, या कमल चरणों में उनकी मेरी जो भक्ति है, और कैसी भक्ति? जो अकपट और अविचल भक्ति है। radha पाद सरोज भक्तिम अचलम उदीक्षया, निश उदीक्षया बोलते देखने को। श्याम सुंदर कब देखेंगे कि मेरी निष्कैतव उनके चरणों में मेरी ऐसी भक्ति है। प्रीतः स्व भजतो अपि निर्भर महाप्रेमणा अधिकम सर्वशः, और देखकर मुझ पर अपने भजनकर्ताओं से भी अधिक प्रसन्न होकर, निर्भर महाप्रेमणा अधिकम सर्वशः, जो उनके भजन करता हैं श्याम सुंदर के, उनसे भी अधिक प्रसन्न होकर अत्यधिक प्रेम रस के साथ मुझे कब आलिंगन प्रदान करेंगे और कब चुंबन करेंगे। अलिंगति अथा चुंबति, और कब अपने श्रीमुख का तांबुल देने आएंगे। स्ववदना तांबुल अस्य अर्पयेत, कब अपने मुख का तांबुल मुझे आके अर्पण करेंगे। कंठे स्व वन मालिम अपि, और कब अपने कंठ की वनमाला मुझे पहनाएंगे। मम अनस्येत कदा मोहना, हे मोहन आप ऐसा कब करोगे। ये जब हम शुरू में सुनते हैं तो ऐसा लगता है कि ये क्या हुआ, हम तो मंजरी भाव साधना की देख रहे थे, मगर श्रीपाद तो यहाँ पे एकदम सखियों के भाव जैसी बात कर रहे हैं, पर ऐसा नहीं है। इसीलिए बाबा ने एक लीला के माध्यम से बताया, और ऐसा क्यों नहीं है ये इस श्लोक के अंत में बाबा बताएंगे कि ऐसा क्यों नहीं है। ये मंजरी ऐसा कैसे बोल रही है? कृष्ण से बोल रही है कि कब आप मुझे आलिंगन करोगे, कब आप मुझे चुंबन करोगे, कब आप अपने गले की वनमाला मुझे पहनाओगे, और कब आप अपने मुंह का चबाया हुआ तांबिल मेरे मुंह पे अर्पित करोगे। ये मंजरी तो नहीं बोल सकती, पर ये मंजरी बोल रही है। तो क्या लीला है इसके पीछे कि मंजरी ऐसा बोल रही है, ये बाबा बता रहे हैं। श्रीपाद स्फूर्ति में देख रहे हैं एक सुंदर कुंजवन है, वहां एक कुंज कुटीर के द्वार पर बैठकर युगल सेवा के लिए श्रीपाद अपने मंजरी स्वरूप में माला तैयार कर रहे हैं, पुष्पों की माला बना रहे हैं। नागरराज radha रानी को खोजते हुए वहां पे पहुंचे और आकर किंकरी को देखते हैं। किंकरी तन्मयता से अपनी फूलों की माला बना रही है। उसने सिर उठा के भी नहीं देखा कि कृष्ण वहां आ गए हैं।
वे मन ही मन सोच रहे हैं, आहा, इन किंकरियों का कैसा सुंदर भाव है, ये सब सेवा रस से बनी है, सेवा के अतिरिक्त और कुछ नहीं जानती। जब देखो, ये देखो अभी भी इस समय भी हमारी ही सेवा कर रही है, श्री कृष्ण और राधा रानी के लिए हार बना रही है। ललिता आदि सखियों के साथ तो कृष्ण सोचते मेरा समय समय पर मिलन हो जाता है, पर ये तो मेरे अंग संग के प्रति भी उदासीन है, इन्हें तो मेरा अंग संग भी नहीं चाहिए। तो इनकी निष्कपट राधा निष्ठा पर अत्यंत प्रसन्न होकर नागर जो हैं, कृष्ण जो हैं, आज किंकरी के आगे एक प्रस्ताव रखते हैं। ये श्याम सुंदर कैसे ये बात बोल रहे हैं कि देखो इनकी कैसी निष्ठा है, क्योंकि सेवा में तो सखियां भी हमेशा रहती हैं, ऐसा नहीं है कि सखियां, कोई ऐसा समय है कि सखियां सेवा नहीं कर रही, कुछ और कर रही हैं, और मंजरी भी यहाँ सेवा कर रही हैं। तो इनकी राधा निष्ठा, इनकी निष्कपट राधा निष्ठा देखकर और ऐसा कि किंकरी को देखते ही उन्हें लगा कि कितना सुंदर भाव है, देखो सेवा रस से बनी है, हर समय सेवा कर रही है, ब्रज में तो हर कोई हर समय सेवा ही कर रहा है, तो ऐसा क्यों? पहली बात इसमें ये नोट करने वाली है कि श्याम सुंदर बहुत दूर भी होते हैं तो भी उनकी गंध से, उनके प्रकाश से पता लग जाता है कि श्याम सुंदर आने वाले हैं। जब वो चलते हैं तो उनके चरणों की कंकण की जो आवाज है, वो आवाज से पता लग जाता है कि श्याम सुंदर आने वाले हैं। वहां सबके कंकणों की ध्वनि अलग है। किशोरी जी आएंगी, उनके चरणों के जो कंकण है, उनके चरणों की जो पायल है, उसकी आवाज अलग है। श्याम सुंदर जब आएंगे तो उनके चरणों की आवाज अलग है। और श्याम सुंदर की जो गंध है, उनकी जो आभा है, तो बहुत दूर से पता लग जाता है कि श्याम सुंदर आ रहे हैं। पर किंकरी इतनी तन्मयता से हार बना रही है कि श्याम सुंदर सामने आके यहाँ खड़े हो गए, लेकिन वो नोट नहीं कर पा रही है कि श्याम सुंदर साक्षात श्याम सुंदर मेरे यहाँ आके खड़े हो गए हैं, ये वो नोट नहीं कर पा रही है। उनकी गंध ऐसी है कि नासिका में बहुत दूर से ही उनकी सुगंध आ जाती है कि श्याम सुंदर आ रहे हैं। तो लेकिन किंकरी अपनी तन्मयता से हार बना रही। तो इस बात को श्याम सुंदर ने नोट किया कि मैं यहाँ आके खड़ा हो गया हूं और फिर भी ये देखो कैसी सेवा रस से बनी है, सेवा के अतिरिक्त कुछ और नहीं जानती। इसीलिए बात बोल रहे हैं कि सेवा के अतिरिक्त कुछ और जानती ही नहीं है। मैं भी आके खड़ा हो गया तो भी वो सेवा में ही लगी हुई है, सेवा प्रधान है इनके लिए। तो अब कृष्ण सोच रहे हैं कि इनका तो मेरे प्रति अंग संग में भी भाव एकदम उदासीन है, ये ऐसा भी नहीं करती। ललिता आदि को तो मैं उनको खुश करने के लिए, उनको पुरस्कृत करने के लिए मैं अपना ही अंगदान कर देता हूं, मैं अपना अंग संग दे देता हूं, मगर इनको कैसे प्रसन्न करूं मैं इन मंजरियों को। तो उनसे आकर कहते हैं, सखी, मंजरी से कह रहे हैं श्रीपाद मंजरी स्वरूप में, सखी यह स्थान कितना निर्जन है ना। तो मंजरी कहती है हाँ है तो। तो देखो कितने निर्जन स्थान, और इस समय पर मुझे मदन पीड़ा अधीर भी कर रही है।
मंजरी ने बोला, अच्छी बात है, तो तुम कुंज के भीतर चलकर मेरे साथ विलास कर अपना जीवन धन्य करो। चलो आज तुम्हारे साथ विलास करेंगे। यह सुनकर किंकरी उत्तर देती है, देखो नागरराज, निश्चय ही तुम्हारा अंग संग जो है वो तो यहाँ की हर ब्रजबाला करना चाहती है। ब्रज रमणियों के लिए ये सबसे ज्यादा परम स्पृहणीय है, सबसे ज्यादा परम लोभनीय है। सबको ये चाहिए कि वो आपके साथ अंग संग करे। किंतु जब आप राधा के साथ, जब हमारी स्वामिनी के साथ विलास माधुरी करते हो, जब आप उनके साथ विलास करते हो और तुम दोनों का मैं विलास माधुरी देखती हूँ, तो वो देखकर और विलास के पश्चात जब आप करुणा पूर्वक मुझे अपनी सेवा प्रदान करते हैं, तो वो सेवा में मुझे जो आनंद मिलता है वह मुझे क्षमा करना पर आपके अंग संग से भी मुझे वो आनंद की एक रत्ती भर भी प्राप्त नहीं होती। अनेकों गुना आनंद मुझे आपकी सेवा में मिलता है और जब राधा रानी के साथ आपका अंग संग होता है तो उससे मुझे मिलता है। आपके साथ मुझे लगता नहीं कि मुझे ऐसा कोई भी आनंद मिल पाएगा, इसलिए ये मेरे लिए संभव नहीं है। आप मुझे कृपा करके उसी आनंद में डुबाए रखो कि मैं आपकी सेवा उस रूप में करती रहूं। नागर कहते हैं, सखी ये समझो, तुम वो जो सेवा करनी चाहती हो वो तो यथा समय तुम्हें मिल ही जाएगी। ऐसा थोड़ी कि इससे वो वाली सेवा तुम्हारी हट जाएगी, वो तो यथा समय मिलेगी। अभी ये निर्जन स्थान है और हमारे इस कार्य का किसी को पता भी नहीं चलेगा। श्री राधा विरह में मेरे प्राण वैसे ही अत्यंत अधीर हो रहे हैं और तुम उनकी अभिन्न प्राण हो। क्योंकि तुम उनकी अभिन्न प्राण हो, इसीलिए आज मेरा अंग संग स्वीकार करके मुझे भी आनंदित करो और तुम भी आनंद प्रदान करो। किंकरी कहती है, नागराज मेरा यह देह श्री राधा चरणों में समर्पित है, ये आप अच्छे से समझो। अगर मेरे प्राण देने से आपको थोड़ा भी आनंद मिलता हो तो मैं अपने प्राण देकर आपको सुखी करने को तैयार हूं, पर यह देह नहीं दे सकती। ये देह मैं अपनी स्वामिनी के चरणों में दे चुकी हूं। हाँ तुम चलो, मैं अभी राधा के साथ अगर चाहो तो तुम्हारा अभी मिलन करा सकती हूँ और तुम्हारी विरह व्यथा शांत कर देती हूँ। श्याम सुंदर बोले, अच्छा चलो ठीक है, मुझे किशोरी जी के पास लेके चलो। वो तो व्याकुल हैं, किशोरी जी से मिलने ही आए हैं। किंकरी श्याम सुंदर को लेकर श्री राधा के कुंज में चल पड़ी। राधा चरणों में उसकी अकपट और अचल भक्ति देखकर श्याम सुंदर उस पर सभी सखियों से अधिक प्रसन्न हो गए। आज जो नागर के सुख के लिए समय समय पर नायिकत्व स्वीकार करती हैं, उनकी जो सखियां हैं, है ना, वो नायिकत्व स्वीकार करती हैं, मतलब वो हीरोइन के रोल में आ जाती है। हीरो इज ऑलवेज कृष्णा, तो वो हीरो हैं और वो नायिकत्व स्वीकार करती हैं। जब देखो एक ब्रजबाला जो आज श्याम सुंदर के साथ हैं, जैसे किशोरी जी तो हमेशा हैं ही, तो किशोरी जी हीरोइन है, बाकी सब साइड हीरोइन है, साइड एक्ट्रेस जैसे हम पिक्चर में देखते हैं, एक हीरो एक हीरोइन, बाकी सब साइड हीरो साइड हीरोइन। लेकिन कभी-कभी जो बोलते हैं नायकत्व स्वीकार कर लेती हैं, इसका मतलब कभी-कभी ललिता मेन रोल में आ जाती है, कभी-कभी विशाखा मेन रोल में आ जाती है, तुंग विद्या आ जाती है। तो ऐसे जो सखियां हैं ये श्याम सुंदर के कहने पर और किशोरी जी के आग्रह पर भी ये नायकत्व में आ जाती हैं, ये श्याम सुंदर के साथ अंग संग करती हैं। पर ऐसी जो सखियां हैं जो अंग संग कर लेती हैं, आज उन सबके कंपैरिजन में, उन सबके मुकाबले श्याम सुंदर को ये अति प्रिय लग रही है मंजरी। किंकरी ने श्री राधा के साथ श्याम का मिलन संपादन कराया। श्याम सुंदर कहते हैं, राधे तुम्हारी इस दासी ने आज मेरा हृदय जीत लिया, इसने अपूर्व सेवा की है। अपूर्व सेवा क्योंकि इसने मुझे आपसे मिला दिया, और मैंने तो इसे कितना कहा कि मेरे साथ अंग संग कर लो, ये कर लो, परंतु इसने नहीं किया, इसने मुझे आपसे मिला दिया। इसकी अपूर्व सेवा है, मैं इसे कुछ ना कुछ पुरस्कार देना चाहता हूं, ऐसी मेरी इच्छा है, तुम जो कहोगी मैं इसे पुरस्कार दूंगा, बताओ क्या दूं। तो श्रीमती जो है वो भी अपनी सखी अपनी दासी से अति प्रसन्न है, और सखी समाज में उनकी भाव निष्ठा दिखाने के लिए आज श्रीमती जो है वो किशोरी जी वो श्याम सुंदर से कहती है, मोहन तुम ऐसा करो, अपनी समस्त ब्रज सुंदरियों में जो परम काम में हो, है ना, तो वो आज मैं तुम्हारे ही द्वारा, आप ही के द्वारा अपनी प्रिय किंकरी को पुरस्कार रूप में देना चाहती हूँ। पुरस्कार तो देना चाहती हूँ पर तुम्हारे द्वारा इसको ये पुरस्कार देंगे। जाओ ऐसा करो कि तुम आलिंगन और चुंबन उसे पुरस्कार में दे दो। राधा रानी की बात सुनकर नागर प्रेमवश के साथ, प्रेमवेश के साथ किंकरी को चुंबन आलिंगन करने के लिए उद्यत हुए। यहां पे बाबा बोलते श्याम सुंदर का वैसे जो प्रेम है ना, उसको बोला जाता है निर्भर प्रेम है। तो निर्भर प्रेम का अर्थ क्या है कि जैसी भक्त के अंदर श्याम सुंदर से प्रेम करने की इच्छा होती है, वैसा ही श्याम सुंदर अपने भीतर प्रेम जागृत कर लेते हैं। इसको बोलते हैं निर्भर प्रेम। जैसे आपकी इच्छा है कि आज श्याम सुंदर के और किशोरी जी को बहुत बढ़िया सी खीर बना के खिलाई जाए। अगर आपके भीतर ऐसी प्रगाढ़ इच्छा आती है कि मुझे खीर बहुत अच्छी बनानी आती है, या मैंने बहुत अच्छी सीखी है, या मैंने कहीं रेसिपी देखी है, आज मैं अपने श्याम सुंदर अपनी किशोरी जी के लिए खीर बनाऊंगी, तो जब आपके भीतर ऐसी इच्छा आती है तो श्याम सुंदर और किशोरी जी के भीतर भी वो खीर खाने की इच्छा आ जाती है।
आज उनका भी मन हो जाता है, आज कहीं से खीर आ जाए, आज खीर खाने का मन है। ऐसे तो श्याम सुंदर आप्त काम है, ऐसे तो श्याम सुंदर आत्मा राम है, पूर्ण आनंद है, लेकिन जब भक्त के भीतर उनकी सेवा करने की इच्छा जागृत होती है तो उनके भीतर भी वो सेवा ग्रहण करने की इच्छा जागृत हो जाती है। तो इसीलिए बोलते हैं इनका निर्भर प्रेम है। अब इनको चुंबन आलिंगन करने की इच्छा कृष्ण के अंदर नहीं जागृत होती। मंजरियों को, मंजरियों को चुंबन आलिंगन करने की इच्छा क्यों नहीं जागृत होती? क्योंकि मंजरियों के भीतर उनको आलिंगन और चुंबन करने की इच्छा नहीं है। इनका श्याम सुंदर का प्रेम जो है वो निर्भर प्रेम है। जो आप उनसे करना चाहोगे, जिस भाव से आप उनकी सेवा करना चाहोगे, उसी भाव से सेवा ग्रहण करने की उनकी इच्छा हो जाएगी। कुछ भक्त जो हैं वो वात्सल्य भाव में, कुछ भक्त सखा भाव में, कुछ भक्त शांत भाव में और कुछ माधुर्य भाव में। तो जिस भाव से आप उनकी सेवा करने की इच्छा जागृत करोगे, वही भाव से उनके अंदर भी वो ग्रहण करने की इच्छा आ जाती है। तो इसीलिए मंजरियों को चुम्बन और लिंगन करने की इच्छा उनके भीतर भी नहीं आती, पर वो ऐसा कर रहे हैं क्योंकि किशोरी जी भी कह रही हैं और उनको भी एक ही पुरस्कार देना है तो देने के लिए करना चाह रहे हैं। लेकिन आनंद सिंधु गोविंद के हृदय में वासना की तरंग उठाने की शक्ति प्रेम के अतिरिक्त और किसी में नहीं है। बाबा बोलते देखो उनके भीतर जो गोविंद हैं उनके हृदय में वासना की तरंग उठाने की शक्ति, वासना की तरंग मतलब उनके अंदर भी इच्छा जागृत हो जाए, आप्त काम होते हुए आत्मा राम होते हुए भी श्याम सुंदर के अंदर इच्छा जागृत हो जाए। तो ऐसी इच्छा जगाने की जो सामर्थ्य है वो केवल प्रेम के अतिरिक्त और किसी में नहीं है, केवल प्रेम में है, केवल प्रेम में। प्रेम से ही आप उनके अंदर वो इच्छा जागृत कर सकते हो। अगर आप कहो कि भैया ये ये फलाने फलाने हलवाई की बहुत बढ़िया पूड़ी है, बहुत बढ़िया, इससे बढ़िया पूड़ी पूरे शहर में नहीं है, आज मेरा वो पूड़ी खाने को मन है, तो वो पूड़ी मंगवाओ और ठाकुर जी को भी भोग लगाओ, तो ठाकुर जी के अंदर वो पूड़ी खाने की इच्छा जागृत नहीं होगी। आप पूरे विश्व की बढ़िया पूड़ी ले आओ, वो तब भी वो पूड़ी खाने की इच्छा उनके भीतर जागृत नहीं होगी। क्यों? क्योंकि खाने का मन तो आपका है, वो तो बीच में एक प्रोसेस है कि आप ठाकुर जी को भोग लगाओ फिर हम खाएंगे, हम प्रसादी खाते हैं। ऐसा जब आप करते हो तो उनके भीतर वो खाने की इच्छा जागृत नहीं होती। फिर क्या करते हैं श्याम सुंदर, केवल अपनी नज़रों से उसको देख लेते हैं और अपनी नज़रों से ही देखने से, जैसे हम ये भी बोलते हैं ना कि ईश्वर के कोई भी अंग किसी भी अंग का कार्य कर सकता है, उनका देखना भी उनके खाने के बराबर ही है, उनका देखना भी उसको प्रसादी कर देता है। तो श्याम सुंदर क्या करते, करुणावश हमारे जो विग्रह स्वरूप में श्याम सुंदर बैठे हैं, विग्रह स्वरूप में गौरांग महाप्रभु बैठे हैं, वो करुणावश हमारे लिए, क्योंकि हमारी इच्छा है उसको खाने की, वो अपने नेत्रों से उसको अमृत कर दे, ठीक है आप पा लो, आप पा सकते हो, आपको पाप नहीं लगेगा ये पाने से, क्योंकि आप भोग लगा के पा रहे हो। और उन्होंने अपने नेत्रों से उसको प्रसादी कर दिया, नेत्रों से।
पर पाने की इच्छा वो तब होती है जब आप उनको प्रेम से पवाना चाहते हो, जब केवल उन्हीं के लिए आया है, आप उन्हीं के लिए मंगा रहे हो। इसलिए कहीं कहीं हमारे ब्रज में ऐसे भक्त रहे हैं, जैसे हरिदास जी जो थे, वो बोलते छप्पन भोग रोज भोग लगाते थे अपने ठाकुर जी को, मगर खुद चने खाते थे। वो छप्पन भोग में से कुछ नहीं खाते थे, केवल चने चबाते थे। बोलते थे ये तो ठाकुर जी के लिए, ये आप पाओ और इसके बाद इसका वितरण कर देते थे। तो ऐसा ऐसा कि मेरे भीतर कहीं वो इच्छा जागृत ना हो जाए छप्पन भोग का, और अगर मेरे भीतर इच्छा जागृत हो गई कि भाई, इसीलिए हम ऐसा बोलते हैं कि भगवान का भोग आए तो ढक के लेके आओ, किसी की नजर ना पड़े, आपकी नहीं, अगर किसी के भी भीतर ऐसी चीज, आ आज पूड़ी है, आ आज आलू की रोटी है, ऐसी इच्छा जागृत हो गई तो फिर ठाकुर जी नहीं पाते हैं। फिर वो उसको बस अपनी नजरों से देख के आपके लिए ऐसा कर देते हैं कि ठीक है आप प्रसाद ही पा रहे हो, आपको पाप नहीं लगेगा, पर प्रेम नहीं आया है ना। तो यहाँ पे अब यही बात ये बता रहे हैं कि उनके भीतर अगर वासना जागृत करनी है ना कृष्ण के भीतर, तो फिर प्रेम होना चाहिए। प्रेम के अलावा कोई उनके अंदर वासना जागृत नहीं कर सकता उसे पाने की। प्रेम जितना निर्मल, निरुपाधि एवं विशुद्ध होगा, श्री कृष्ण उसी के अनुरूप अपनी वश्यता स्वीकार कर लेते हैं। अब क्या है, मंजरियों का जो प्रेम है वो उन्हें आलिंगन करने का नहीं है, वो उन्हें चिंबन करने का नहीं है, पर किशोरी जी के माध्यम से उनका प्रेम कृष्ण से तो बहुत है। कैसा प्रेम है? किशोरी जी के माध्यम से, क्योंकि किशोरी जी के प्रियतम है, इसलिए उनको अपने प्राणों से भी ज्यादा प्रिय है श्याम सुंदर, क्योंकि हमारी स्वामिनी के प्रियतम है, हमारी स्वामिनी के प्राण प्रिय हैं, इसलिए हमारे भी प्राण प्रिय हैं। तो निरुपाधि और एकदम निर्मल और विशुद्ध प्रेम है मंजरियों का। तो ठाकुर जी का इसीलिए जो श्याम सुंदर है उनकी मंजरियों के प्रति वश्यता है, डिपेंडेंट है। अगर मंजरी, जैसे हमने अभी इस बारी 115 से शुरू किया था, तो पहले श्लोक में हमने चर्चा करी थी ना कि मंजरी ने मना कर दिया, बस अब हाथ ना लगाना किशोरी जी को, तो श्याम सुंदर भी हाथ नहीं लगा पा रहे। क्यों? क्योंकि मंजरी के वश में है, वश्यता है, समझ गए। और वो वश्यता क्यों है? क्योंकि इनका ऐसा निर्मल प्रेम है, इनका ऐसा निरुपाधि, ऐसा विशुद्ध प्रेम है। ब्रज सुंदरियों ने आत्मेंद्रिय सुख की वासना का अत्यंत अभाव है। आत्मेंद्रिय सुख वासना क्या होती है? जो अपनी इंद्रियों को सुख पहुंचाने की वासना है। हम इस जीवन में सारे कार्य क्यों करते हैं? अपनी आत्म इंद्रिय सुख के लिए, है ना। हमारे भीतर एक ही वासना है, आत्म इंद्रिय सुख वासना। पर बोलते सखियों के भीतर ये आत्म इंद्रिय सुख वासना तो है ही नहीं, वो अपने लिए कुछ नहीं करती, वो तो श्याम सुंदर के लिए ही सब कुछ करना चाहती है। इस विषय पे बाबा बोलते हमने पहले भी बहुत चर्चा करी है, इस बारी 115 से हमने शुरू किया, 114 में हमने बड़े विस्तार से इस विषय में बात करी है कि आत्मेंद्रिय सुख वासना है ही नहीं सखियों के भीतर।
फिर नायिका भाव की अपेक्षा, अब ये तो सब सखियों की भाव तो रही है, अब मंजरियों में तो क्या है, जो नायिका भाव की सखियाँ होती हैं उनकी अपेक्षा इनके अंदर तदभावे छात्मिका प्रीति है। दो तरीके की प्रीति होती है, संभोगे छात्मिका और तदभावे का छात्मिका। तो तदभावे छात्मिका के भीतर तो नायिका बनने का भी बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है, वो वो भी बनना नहीं चाहती। तो राधा रानी का सखी भाव इनमें कहीं अधिक निर्मल है, इन सखियों में, इन मंजरियों में। राधा किंकरियों में भाव निर्मलता की पराकाष्ठा है। अब आप समझ गए, जो इनकी भाव में निर्मलता है वो टॉप मोस्ट है, एपिटोम है, परिकाष्ठा है, इससे ऊपर निर्मल भाव नहीं हो सकता। श्री राधा की इच्छा से उनकी प्राण प्रेष्ठ सखियाँ ललिता विशाखा आदि तो श्री कृष्ण के साथ समय समय पर मिलन संपादित कर लेती हैं, किंतु किंकरियाँ स्वप्न में भी श्री हरि के साथ मिलन की इच्छा नहीं रखती। श्री वृंदावन महिमा अमृत में बताया गया मंजरियों के बारे में, जो राधा पाद कमलों के दास्य रस में ही अनन्य चित्त हैं और स्वप्न में भी श्री कृष्ण के साथ विलास स्वीकार नहीं करती, यदि कृष्ण बलपूर्वक उनकी कंचुक आदि को छिन्न भिन्न भी करते हैं तो भी किंकरी अश्रुयुक्त होकर, बड़ी सॉफ्ट होती हैं, तो अश्रुयुक्त आँखों से एकदम आँसू आ जाते हैं। अगर कृष्ण ऐसे कोई छेड़ा खानी कर रहे हैं उनको मजाक मजाक में भी, तो आँसू आ जाते हैं और आँसू आँखों में भरकर नहीं नहीं कह के इस प्रकार प्रलाप करती है। यह देखकर स्वामिनी भी मुस्कुराती है। मंजरियों की भावनिष्ठा को देखकर ईश्वरी जो है मुस्कुराती है। यह मंजरियों की भाव शुद्धि की चरमता है। इसी को राधा चरणों में निष्कैतवता भक्ति कहते हैं, जो उन्होंने श्लोक के प्रारंभ में बोला निष्कैतव भक्ति देख के, तो निष्कैतवा भक्ति यही है। जैसे श्रीमद् भागवतम में आता है ना कैतव धर्म, कैतव धर्म मतलब चीटिंग वाला धर्म, निष्कैतव मतलब बिल्कुल कोई दूसरा भाव है ही नहीं, एकदम निष्कैतव। फिर श्री राधा कृष्ण दोनों की चेष्टाओं के फल स्वरूप भी यह भाव शुद्धि बिंदु मात्र भी विचलित नहीं होती। चाहे राधा रानी कह रही हैं इनको चुंबन दे दो, इनको आलिंगन दे दो, इनको ये कर दो, दोनों के कहने पर भी उनकी भाव शुद्धि बिंदु मात्र भी विचलित नहीं होती। इसी को मंजरी की अचला भक्ति कहा गया है। ये उनकी अचला, हिलती नहीं है अपनी जगह से, चाहे किशोरी जी भी कहें इनका ना, ये नहीं कर सकती। श्री राधा की प्रेरणा से अब श्री कृष्ण किंकरी को आलिंगन और चुंबन करने के लिए तत्पर होते हैं, तो वह नहीं नहीं कह के पलायन करती, नहीं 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 नहीं, नहीं ऐसे कह के एकदम हट जाती है। और उनकी इस भावनिष्ठा को देखकर युगल मनी मन बड़ा आनंदित होते हैं। जैसे कृष्ण की भी ऐसे इच्छा नहीं है, उनके भीतर ऐसी वासना नहीं है कि ये इनको आलिंगन करे, इनको चुंबन करे। किशोरी जी के कहने पर उनको और ऐसे जैसे छेड़ते ही हैं उनको कि इनको आलिंगन करे, चुंबन करे, और उनकी जैसे और जो उनके भाव हैं वो उनकी भाव निष्ठा और समाज में दिखाने के लिए ऐसे और करते हैं कि देखो कि कैसी है ये कि श्याम सुंदर स्वयं आके लिंगन कर रहे हैं, नहीं मान रही, किशोरी जी कह रही है कर लो तब भी नहीं मान रही हैं, तो नहीं नहीं कह के पीछे हो जाती है। जो युगल है वो उन्हें देखकर आनंदित हो रहे हैं। श्रीमती संकेत से श्याम सुंदर को कहती है इनके मुख में अपना तांबुल दे दो, आलिंगन चुंबन नहीं करने दे रही है, आप पुरस्कार ही देना चाहते हो, आप अपना तांबुल निकाल के इनके मुख वो तो ले लेंगी, तांबुल निकाल के केवल तांबुल उनको खिला रहे हैं ये तो ले लेंगी। श्याम उच्चिष्ट तांबुल देने को होते हैं तो किंकरी अपना मुख ढक कर भाग जाती है, मैं नहीं लूंगी। क्यों नहीं लोगे? क्योंकि वो बोलते हैं श्याम सुंदर आप तो ये दे रहे हो पर ये हमारी स्वामिनी की प्रसादी नहीं है, मैं केवल स्वामिनी की प्रसादी ग्रहण करती हूं, आप ये अपना अधरामृत जो है किशोरी जी के मुख में डालो और किशोरी जी जब अपने मुख से मेरे मुख में देंगे वो मेरे लिए प्राणों से भी ज्यादा प्रिय होगा वो पुरस्कार। तो श्री राधा अमृत, राधा अधरामृत हुए बिना दासी वो कभी ग्रहण नहीं करेगी। स्वामिनी फिर संकेत से कहती है श्याम सुंदर अपने गले की वनमाला इसको पहना दो। चलो मुंह से तांबुल तो मुंह से पाना है, प्रसादी पाएगी, पर आप इसको अपनी वनमाला पहना दो किंकरी को। नागर अपने गले से वनमाला निकालकर जैसे ही पहनाने को होती है, किंकरी अपने दोनों हाथ ऊपर कर लेती है कि पहना ही ना पाए, एकदम ऐसे दोनों हाथ ऊपर कर लिए कि पहना ही ना पाए। अब ये क्यों नहीं कर रहे हैं? बोले यह भी उसका काम में नहीं है क्योंकि फिर ये किशोरी जी की प्रसादी नहीं है। श्याम सुंदर आप ये किशोरी जी के गले में डालो और जब किशोरी जी मेरे को अपने गले से उतार के देंगी वो मुझे प्राणों से प्रिय होगा, पर ऐसे उनकी प्रसादी के बिना मैं ये ग्रहण नहीं करूंगी। मंजरी साइड हो जाती है हाथ ऊपर करके। युगल द्वारा किंकरी की भावनिष्ठा परीक्षा का अवसान हो गया। अब बहुत टेस्ट हो गए युगल के द्वारा, बहुत ऐसे परीक्षा हो गई। और बाबा बोलते भाग्यवती दासी ने परीक्षा में उत्तीर्ण होकर युगल को आनंद किया है। टॉप हो गई भैया, अपने एग्जाम में टॉप पास किया और उत्तीर्ण होकर श्री युगल को बहुत आनंदित किया। सहसा उनकी स्फूर्ति में विराम आ गया। श्रीपाद ने साधक अवस्था में फिर हाहाकार करते हुए ये लीला माधुरी देखने की इच्छा व्यक्त करी। ये जो उन्होंने अब ये श्लोक बोला ना, ये बोला साधक आवेश में, क्योंकि उन्होंने सिद्ध आवेश में ये लीला देखी हुई थी, तो अब लीला में विराम आ गया। तो साधक आवेश में ये कह रहे हैं, हे श्याम सुंदर आप कब मुझे वो वनमाला पहनाओगे, आप कब मेरे मुंह में तांबुल डालने को होगे, आप कब ऐसा करोगे कि मुझे आलिंगन चुंबन करना चाहिए। आप समझ में आया? वो मंजरी भाव से ये कह रही हैं। अब बाबा बोलते कुछ लोगों ने इस श्लोक की व्याख्या इस प्रकार की है कि देखो श्रीपाद सखी की तरह स्वेच्छा से श्याम सुंदर के आलिंगन, चुंबन आदि प्राप्त करने की प्रार्थना करें। जो गलत फहमी हमें भी हो सकती थी अगर ये टीका ना पढ़ते तो, कि भाई वो तो सखी की तरह करें। अच्छा, अब आप कैसे कहोगे कि सखी की तरह नहीं करें? बाबा बोलते तो श्लोक की पहली लाइनें देखो, उसमें क्या लिखा है कि राधा पाद पद्मों में मेरी निष्कैतव और निश्चल भक्ति देखकर मुझे अपने भजन कर्ताओं से अधिक निर्भर प्रेम युक्त एवं प्रसन्न होकर श्याम सुंदर ये दे। तो ये क्यों कहा? अगर श्याम सुंदर से सीधा चाहिए तो ऐसे क्यों कहेंगे कि राधा पाद पद्मों में मेरी निष्कैतव और निश, निश्चल भक्ति देखकर? ये लाइन का तो फिर मीनिंग ही खत्म हो गया अगर कृष्ण से ही वो डायरेक्ट ऐसा पाना चाहती हैं तो, है ना। तो ये वो कह रही हैं, बाबा बोलते फिर ये बात तो बिल्कुल गलत हो जाएगी। तो इसीलिए इस लाइन के कारण ये वो बात गलत है कि सखी भाव से वो कहना चाह रहे हैं। तो उस उक्ति का कोई ऐसा मूल्य नहीं है जो वो बोलते हैं कि वो सखी भाव से कहना चाह रहे हैं, किंतु यथार्थ में यह बात है कि साधक दशा श्रीपाद विरह की अतिशय से अतिशय में लीला राज्य में पहुंचकर अपने प्रीति अपने प्रति युगल के ऐसा मधुमय आचरण के लिए ही आकांक्षा कर रहे हैं। उन मतलब साधक अवस्था में वो ऐसी प्रार्थना कर रहे हैं। सिद्ध स्वरूप में कृष्ण के चुंबन, आलिंगन आदि की कामना करना इस श्लोक की प्रार्थना का उद्देश्य नहीं है। सिद्ध स्वरूप में वो नहीं ये कह रहे हैं कि मेरे को ये चाहिए ये चाहिए, ये तो साधक अवस्था में उसी लीला का चिंतन करके वो ऐसा बोल रहे हैं कि किशोरी जी के प्रति मेरी जो निष्कैतव और अचला भक्ति है उसको देखकर श्याम सुंदर मुझसे प्रसन्न होकर मुझे ये देने आएंगे। तो जब वो ये कह देते हैं कि किशोरी जी के चरणों में मेरी जो निष्कैतव और अचला भक्ति है उसको देखकर ये देने आएंगे, तो सखी से मंजरी भाव में आ जाता है। ये श्रीपाद पहले ने पहले सिद्ध स्वरूप में इस प्रकार की लीला रस का आस्वादन किया है, इसीलिए अब साधक अवेश में आरती पूर्वक होकर तद अनुरूप उस लीला का रस आस्वादन की कामना कर रहे हैं, है ना। वो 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 उन्होंने लीला देखी है, इसीलिए अब साधक अवस्था में जब विराम आ गया तो साधक अवस्था में ये प्रार्थना करिए कि ऐसा कब होगा। तो इसी के साथ ये श्लोक आज पूर्ण हुआ। कल अगले श्लोक पर चर्चा करेंगे। जय राधे।